देश को विकास की नई उंचाई पर ले जाने वाले इस महत्वपून बजेट के लिए मैं सभी देश वास्यों को बधाई देता हूँ वित्त मंत्री निर्मला सितारमन जीवर उनकी पुरी टीम बहुत बहुत बधाई की पात्र है साथियों ये बजेट समाज के हर वर्ग को शक्ती देने वाला बजेट है ये देश के गाउं गरीब किसान को समरुद्धी की राह पर ले जाने वाला बजेट है पिछले दस वर्षों में पचीश करोड लोग गरीबी से बाहर निकले है इजो नियों बिडर क्लाज बना है ये बजेट उनके ससक्ति करण की निरंतरता का बजेट है इन नवजवानों को अंगिनत नए आउसर देने वाला बजेट है इस बजेट से सिच्छा और स्कील को नई स्केल मिलेगी ये मिडल क्लास को नई ताकत देने वाला बजेट है ये जनजातिय समाच दलीत पिछडों को ससक्त करने की मजबूत योजनाओं के साथ आया है इस बजेट से महिलाओं की आर्थिक भागेदारी सुनिस्षित करने में मदन मिलेगी इस बजेट से छोटे व्यापारियों, MSM इसको और की लगूत जोगों को उसकी प्रगति का नया रास्ता मिलेगा बजेट में मैनिफ्रेक्टरिंग पर भी बल है, इंफ्रास्त्रक्चर पर भी बल है इससे आर्थिक विकास को नई गती मिलेगी और गती को भी निरंतरता मिलेगी साथियों, रोजगार और स्वरोजगार के अभूत पुर्व अवसर बढ़, ये हमारी सरकार की पहचान रही है आज का बजेट इसे और सुद्रुड करता है, देश और दुनिया ने पियलाई स्कीम की सफलता देखी है अब इस बजेट में सरकार ने Employment Link Incentive स्कीम की गोशना की है इससे देश में करोडों करोडों नए रोजगार बनेंगे इस योजना के तहत जीवन में पहली नोकरी पाने वाले युवा की पहली तनक्वा हमारी सरकार देगी Skill Development और उच्च सिख्षा के लिए मदद हो या फिर एक करोड नवजवानों को इंटरंशिप की योजना इससे गाउं के गरीब के मेरे नवजवान साथी मेरे बेटे बेटी देश की टॉप कंपनियों में काम करेंगे उनके सामने संभावनाओं के नए द्वार खुलेंगे हमें हर शहर हर गाउं हर गर एंटर्प्रिनस बनाना है इसी उद्देश से बिना गरंटी के मुद्रा लोन की लिमिट को दस लाग से बढ़ा कर बिस लाग रुपी किया गया है इससे छोटे कारवारियों विशेश रुप से महलाओं दलीत पिछडे आदिवासी परिवारों में स्वरोजगार को बल मिलेगा साथियों हम सब लोग मिलकर भारत को ग्लोबल मैनिफेक्टरिंग हब बनाएंगे देश का MSME सेक्टर मद्यमबर्ग से जुड़ा हुआ है एक प्रकार से MSME सेक्टर की ownership मद्यमबर्ग है और इसी सेक्टर से गरीबों को जादा से जादा रोजगार मिलता है छोटे उद्योगों की बड़ी ताकत उस दिशा में हमारा एहम कदम है इस बजेट में MSME के लिए Ease of Credit बढ़ाने वाली नई योजना का एलान किया गया है Manufacturing और Export Ecosystem को हर जीले तक ले जाने के लिए बजेट में एहम गोशना की गई है E-commerce, Export Hubs और Food Quality Testing के लिए 100 units ऐसे कदमों से One District, One Product भ्यान को गती मिलेगी साथियों ये बजेट हमारे Startups के लिए Innovation Ecosystem के लिए देर सारे नए अवसर लेकर आया है Space Economy को बढ़ावा देने के लिए एक हजार करोड रूपय का फंड हो Angel Tax हटाने का फैसला हो ऐसे कई सारे कदम इस बजेट में उठाए गए है साथियों Record High CapEx Economica एक Driving Force बनेगा बारान नए इंडस्टियल नोर्स Records तर पड़ है इस बजेट में डिपेंज सेक्टर को आत्म निर्भर मनाने के लिए अनेक प्रावधान किये गए हैं आज पूरी दुनिया में भारत के प्रती आकर्शन बड़ा है और भारत में तूरिजम के खेत्र में नई संभावनाय बनी हैं तूरिजम खेत्र गरीब और मद्यम्वर के लिए कई अवसर लेके आता है इस बजेट में तूरिजम खेत्र फिर भी विशेश बल दिया गया है साथियों एंडिये सरकार ने पिछले दस साल में ये सुनिशित किया है कि गरीब और मद्यम्वर्ग को लगातार टैक्स से राहत मिलती रहे इस बजेट में भी इंकम टैक्स में कटोती और स्टेंडर्ड डिड़क्शन में बुद्धिक का फैसला लिया गया है टीडियेस के नियमों को भी सरल किया गया है इन कदमों से हर टैक्स प्यर को अतिरिक्त बचत होने वाली है साथियों देश के विकास के लिए भारत के पूर्वी छेत्र का संपूर्ण विकास पूर्वो देख के विजन्द्वारा हमारे इस से अभ्यान को नई गति नई उर्जा मिलेगी हम पूर्वी भारत में कई महत्वपूर्ण इंफरावसेक्त्र जैसे हाइवेज बाटर प्रोजेक्स और प्रावर प्रजेक्स का नियर्मान कर विकास को नई गति देंगे साथियों इस बजेट का एक बहुत बड़ा फोकस देश के किसान है अन्न भंडारण के लिए दुनिया की सबसे बड़ी स्कीम के बाद अब हम वेजिटेबल प्रोडॉक्शन क्लस्टर्स बनाने जा रहे हैं इससे एक और छोटे किसानों को फल्क सब्जियों अन्न उपज के लिए नए बजार मिलेंगे बहतर दाम मिलेंगे तो दूसरी और हमारे मद्यंबर के लिए फल्क सब्जियों की उपनब्दता बढ़ेगी और परिवार के लिए पोशन भी सुनिस्टित होगा कृसिक छेत्र में भारत का आत्मा निर्भर बनना समय की मांग है इसलिए दलहन तिलहन की पैदावर बढ़ाने के लिए किसानों को मदद की गोशना की गई है साथियों देश में गरीबी समाप्त हो गरीब का सतक्ति करण हो इस दिशा में भी आज के बजेट में प्रमुग गोशना की गई है गरीबों के लिए तीन करोड नए घर बनाना तै हुआ है जन जातिय उन्नत ग्राम अभियान सेचुरेशन एप्रोच के साथ पांच करोड आदिवासी परिवारों को मुल्बुत सुविधाओं से जोडा जगा इसके अलावा ग्राम सड़क योजना पचीस हजार नए ग्रामिन छेत्रों को आल वेजर रोड से जोड़ेगी इसका अलाव देश के सभी राज्यों के दूर तराज गाउं को मिलेगा साथ क्यों आज का बजेट नए अवसर नई उर्जा लेकर आया है ये डेर सारे नए रोजगार स्वरोजगार के आउसर लेकर आया है ये बेटर ग्रोथ और ब्राइट फ्यूचर लेकर आया है आज का बजेट भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक ताकत बनाने के उस पूरी प्रक्रिया में कैट्रेलिस्ट का काम करेगा विक्सित भारत की एक ठोस नीव रखेगा सभी देश वाचियों को बहुत बहुत सुब कामना है झाल